जी यासे हुआ वालेकूम, आज के इस विदिए टूरियल में हम फॉर्मवर्ग क्वंटिटी फाइंड आउट करने जारहे ही कालम नेक्स की और उसके साथ हमने कॉंक्रेट क्वनटिटी को भी फाइंड आउट करने कालम नेक्स के लिए इससे पहले हम excavation for foundation PCC for foundation उसके बाद formwork for the foundation RCC for the foundation यह तमाम चीज़ें हम complete कर चुके हैं यह complete video series है complete project की estimation हम कर रहें अगर आपने directly यहाँ पर jump किया तो it is important कि आप जाएं start से यह videos आपने लाजमी देखनी है तो चलिए move करते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं what are column next and then we will find out the quantity लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल नहीं subscribe किया तो subscribe कर ले बला इकन प्रस कर ले ताकि आने वाली हर वीडियो का notification आप पहुंच सके यहां पर मैंने isolated footing को open किया आप देख सकते है isolated footing is over here now column next are the columns that are starting right from the foundation and they are going to connect with the superstructure column column next वो columns होते हैं जो basically foundation से start होते हैं और वो connect करते हैं superstructure के columns में जाके ठीक है तो यहां पर आप इस picture में देख सकते हैं कि हमारे पास dowels जो बाहर से हैं वो यहां से start होई है till this position गई है और यह अब lab करेंगी यहां पर superstructure के columns में ठीक है तो यह जो area basically यह वाला जो area है यहां से लेके यह footing तक यह column next है हमारे पास ठीक है अब इसकी हमने क्या find out करनी है इसका हमने formwork की quantity भी find out करनी है और concrete की quantity भी find out करनी है देखें अब अगर formwork हमने find out करना है तो as I said earlier के end value जो है formwork की वो square meter रहे right mean के हमें area required है तो area के लिए हमें parameter चाहिए होगा चारों sides चाहिए होगी multiply by height required होगी यह आगया क्या area इसके साथ अगर हमें concrete चाहिए तो हमें volume चाहिए होगा end value चाहिए वो volume है उसके लिए हमें total जो column है उसका area multiply by height of the concrete will give us volume लिए हो तो यह basically hopefully आपको समझागी होगी column next है क्या और उसके बाद आपको यह भी पता चल गया होगा कि हमने जो quantity है formwork की column next के लिए हो किसे find out करनी है concrete किसे find out करनी है तो चलिए move करते हैं drawing में हम पहले देख रहे हैं column next का size के पिर हम excel में उसको find out करना सीखेंगे now drawing में ने open कर दी है और आप देख रहे होंगे till this position we have find out already everything और यह हमारे पास ground level यहां से लेकि यहां तक हमने concrete को pour करना है column next के लिए देखें यहां तक क्योंकि इसके ओपर हमारे पास डायरेक्टिक यहां है grade beam यह section में आप देख सकते हैं यह एक beam है इसको बोलेंगे grade beam यहां पर plan वगरा भी दिया गया अगर steel की बात की जाए तो column next के लिए steel हमने यहां से start करने development length है आप देख सकते हैं till this position और यहां से superstructure के जो column से उनकी जो steel है वो लैप करेगा यहां पर ठीक है इस level पर क्योंकि यह grade beam है यहां पर फिनिश होना grade beam इस से ओपर जो steel जाए का वो लैपिंग के लिए होगा तो hopefully आपको समझ आगी होगी यह total height हमें required होगी parameter के लिए हम column के plan में चले जाएंगी जी column का size किया वो parameter आ जाना है यहां पर दिया गया होगा sorry यहां पर दिया गया है ना यह ठीक है यह size है basically यहां पर हमने formwork को place करना है चारूं side पर इस तरह से फिर यहां से लेकि यहां तक height है हमरे पास यह height लेकि हमें total area आ जाना है तो चलिए move करते है excel में यहां पर आगए हम और चुंकि formwork find out कर रहे हैं तो मैं इसी tab को formwork for foundation को right click करूंगा move or copy move to and create copy करके ok कर दूँगा और उसके बाद मैं इसको rename करता हूं formwork for अगर मैं लिखूंँ तो column next लिखूंगा for column next right इसको मैं करता हूं delete okay and formwork for column next column next और formwork for column next यह तमाम चीज़ें आपने modify करनी important होती है ताके देखें जब भी आप estimation कर रहे होते हैं अगर आप contractor की side से estimation कर रहे हैं तो आपने यह forward करनी होती है आगे for checking purpose for verification जो client your consultant है उसको तो यह clear होना चाहिए कि आपने क्या find out कि यह नहीं है कि यहां पर कुछ और लिख है यहां पर कुछ और है और यहां पर कुछ और है यह तमाम चीज़ें आपने modify करनी according to the estimation जो आप कर रहे हैं अब यहां पर मैं लिखता okay footing से हमारे पास यह देख सकते हैं आप one two three four five and six are over here इसके बाद length हमें required होगी और length में हमें क्या required होगा parameter हमें required होगा तो parameter find out करने के लिए देखें अगर size 300 है by 300 है तो three six nine and twelve three six nine and twelve total parameter जो हो 1200 mm है mean 1.2 meter है और जो height के अगर बात की जाए तो height total कितनी है height यहां से लेकिए यहां तक है 250 mm 250.25 let me put it over here 0.25 तो यह देखें total जो area हमारे पास आ चुका है यहां पी और यहां पी तोटल एरिया पास आ आ गिया है तो इस तरह से हमने formwork की quantity find out करनी है किसकी column next की अब next to it हमने find out करनी है concrete को तो मैं move to end में जाओंगा create copy करके ok करूंगा और इसको rename करता हूँ मैं लिखता हूँ concrete for column next right और यहां पी यही लिखता हूँ concrete for column next ना इसको मैं करता हूँ delete यहां से and लिखता हूँ जाना concrete for column next c.in one column next one हो गया उसके बाद number of column next six होंगे छे foundation से छे column है हमारे पास हमें length required होगी breadth required होगी तो अगर हम cross section की बात करें देखें concrete के case में हमें volume चाहिए end value जो है volume है तो यह 0.3 by 0.3 है 300 mm mean 0.3 meter देखें मैं convert करके देखाता हूँ आपको 300 divided by 1,000 0.3 meter by 0.3 meter so मैं यहां पर लिखता हूँ 0.3 by 0.3 what about the depth so हम height की अगर बात कर रहें तो column next की height है हमने लेनी वो यह है 250 mm ठीक है तो मैं यहां पर लिखता हूँ 0.25 तो यह total volume आ गया है हमेरे पास यहां पर यह देखें टोटल volume आया है और यह total quantity यहां पर आ चुकी है तो हमने find out के लिए जी form work for column next और concrete for column next दोनों को अब नेक्स tutorial में हमने क्या करना है हमने backfilling को find out करना है तो मिलते नेक्स tutorial में करना हाफिस